हेलो फ्रेंड्स तो आज हम करेंगे इस सूट के कटिंग आज कल सरदिया चल लहीं है और इस तरह के सूट काफी चल ला है काफी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि हम बॉर्डर कैसे रखें अपनी कुर्टी को आड़े में कटिंग करें या फिर इस बॉर्डर को निकालें यहा इधर है दोखो इधर border नहीं है और इस side में इसका border है तो हम क्या करेंगे सबसे पहले इस border को cut करके निकाल लेंगे हम यहाँ पर इस border से आदा इंच दूर जाके cutting करेंगे जो हम अपना margin ले सकें तो हमने याप border cut कर लिया है कुछ लोग क्या करते हैं border cut करते हैं और अपनी कुर्टी को इस तरीके से cutting कर देते हैं आड़े में जब आप अपनी कुर्टी को आड़े में cutting करेंगे ना तो वह एक तरफ को भागने के chance उसमें जादा रहते हैं और कुर्टी में खिचाव रहता है ठीक है यानि कि सही fitting नहीं बैट पाती तो हम क्या करेंगे सबसे पहले इस border कट करके निकाल लेंगे अपने दामन में आगे पीछे और slips में से लगाएंगे तो दोस्तों इस तरीके से हम इसको बिचाएंगे ठी handle में जो क्याना में हमारा यह लुस करने के काम आता है उसके बाद हमMost 27 लेंगे नीचे चाकों में फोल्ड करने के लिए नहीं een total हमारा ओगया वह 15 हो धीफिक अभं 15 इसको इस तरीके से पूरा इस दिडिया है बहर हमने यह 15 बिचाए ने के बाद मिंसंदा ने सबसे तो आप यहाँ पर एक इंच लें मगर मैं यहाँ लगाँगा हम नापने के बाद में एक तारिस की जगह हम लेंगे यहाँ पर साड़े एकतालेस इंच क्योंकि कंदी में हमारा आदा इंच मार्जन जाएगा तीक है अब दोस्तों यहाँ पर हम रखेंगे सबसे पहले इसका शोल्डर शोल्डर है इसका बारा इंच तो हम बारा का हाफ कर लेंगे छे इंच और उसके बाद इस लंबाई वाली जगा से हमें लिकालना है आर्मूल अब हम आर्मूल लखेंगे साड़े छे इंच यानि कि हम शोल्डर से आदा इंच बढ़ा के आर्मूल अपना रखेंगे तो इस तरी किसे हम पहले इसको सीधा कर लेते हैं लंबाई वाले निशान को उसके बाद जो चाक जहां से खुलेंगे वो हो गए हमारा साड़े 20 इंच ठीक है अब दोस्तों यहाँ पर हम इन निशानों को भी सीधा कर लेते हैं सीधा करने के बाद अब हमारा यहाँ पर इसकी जो चेश्ट है वो है 44 इंच 44 का फोरवाग कर लिया हमने हुआ यहाँ पर 11 इंच है अब दोस्तों हमें यहाँ पर हमने लगा दिया कितना ग्यारा चौक 44 और जो इसकी अपर ब्रेस्ट है वो है 45 इंच का फोरवाग करेंगे हमारा हो गया यहाँ पर सबह 11 इंच हमारे यहाँ पर इस जगा एक इंच का फरख है यानि कि यह है लोवर ब्रेस्ट 44 इंच और अपर ब्रेस्ट है 45 इंच तो इस तरीके जह हमने रख दिया अब इसकी जो पेट है वो है यहाँ पर 41 इंच 41 का फोरवाग कर लिया हुआ 17 इंच अब इसकी जो हिब है वो है 47 इंच 47 का फोरवाग करेंगे दोस्तो हो गया यहाँ पर पहुने 12 इंच तीक है अब इन निशानों को भी हम लगा लेंगे इस तरीके से अब इसका दामन है वो है 24 इंच ठीक है यानि पल्लू तो 24 का हाफ करेंगे हो गया 12 इंच सबाइंच लेंगे हम उसके लिए तुरपाई के लिए आप चाहें सिलाई लगाए तो एक इंच लें तुरपाई करें तो सबाइंच लें तो मैंने यहाँ पर लिया है सबाइंच और यहां पर भी लूँगा मैं सबाइंच और इस जगह लूँगा दो इंच और यहां पर भी लूँगा दो इंच आप चाहें तो यहां धाइंच भी ले सकते हैं यहां पर भी दो इंच अब दोस्तो हमने यहां पर लगाया गये निशान छे इंच पे तो यहां हैं से देंगे गोल आई ठीक है गोलाई देने के बाद दोस्तों अब हमें यहां से आधा इंच इसको डाउन करना है तो डाउन कैसे करेंगे हम आधा इंच उपर जाएंगे हलका सा और यहां पर इसको डाउन कर देंगे ठीक है इस तरीके से अब हम इसकी कर लेते हैं कटिंग अब दोस्तों हमें यहाँ पर हमने कटिंग कर लिया है अपना सामना उसके बाद में इसके नीचे लगाएंगे एक निशान जिससे हमें फिटिंग की सिलाई लगाते टैम कोई परिशानी ना हो यहाँ लादेंगे हलका सा कट और कट लगाने के बाद में इसको इस तरीके से खटा कर लेंगे और नीचे वाली सेट भी बरावर से कटिंग करेंगे अब दोस्तो हमें अपने इसकी करना है बैक कटिंग करने के बाद हमें सबसे परहे लगाना है उल्टे का एक निशान यह निशान लगाना ज़रूरी है जो हम इस टीचिंग करते टैम हमें परिशानी ना हो और यहां से इस तरीके से इसको रखेंगे ठीक है मिलाके यह सेड़े बिलकुँ मिल जाना चाहिए आपकी और इसको अच्छी तरीके से बिचा देंगे अब यहां पर कुछ लोगों की शिकायत आती है कि हमारी कुर्ती उपर को उचक रही है आपकी कुर्ती कभी उपर को नहीं उचकेगी अगर आप इस तरीके से कट कर देते हैं अब यहां पर लगाएंगे कट एक कट लगाएंगे वूपर अब दोस्तों हमारा बैग और फ्रेंट दोनों कट चुका है अब हमें कटिंग करना है सिलेप को दोस्तों इस मेंसे जो हमने बौर्डर निकाला दा ना तो उसकी वज़े से हमारे यहां स्लेप्स की चोड़ाई कम है जिसके वेसे बीच में इसके आएगा जोड़ तो आपको क्या करना है इस तरीके से तला उपर करके इसको बिचा देना है ठीक है और बिचाने के बाद में आपका जोड़ बिल्कुल पता नहीं चलेगा मैं बताऊँ हूँ वो कैसे तो आप यहाँ पर इस तर आएंगे उसके बाद यहां से तीन इंच पर जाएंगे और तीन इंच के बाद हम इस तरीके से साड़े आर्ट हिंच हम स्लिप्स का आर्मोल कटिंग करेंगे ठीक है इस तरीके से और कटिंग करने के बाद में अब आप स्केल लेंगे इस पिरकार यहां पर निशान अब दोस्तों यहां पर जो हमारा यह जोड आया है ना बीच में यह जोड इस पर लगाएंगे सिलाई और सिलाई लगाने के बाद इसकी दरस फालके प्रेस कर लेंगे जिससे बिलकुल हमारा जोड नहीं चमकेगा तो इसी परकार हमें अपनी दूसरे सिलिप्स कटिंग करना है और यहां से हमें पौन इंच का गैब देना है यह हमारे फ्रेंट पल्ले में चड़ेगा ठीक है इस तरीके से तो दोस्तों यही थी हमारी आज की वीडियो दोस्तों अब यहां पर मैं आपको बताओं जो बौर्डर है हमारा यह यह बौर्डर हम लगा देंगे अपने पल्लू पे इस तरीके से तीक है इस तरीके से लगाना है और हमें अपने सिलिप्स के मूँ पे लगाना है बौर्डर यहां पर जतना भी है सब हमारा यह काम में आ जाएगा तो दोस्तों यही थी हमारी वीडियो कभी भी आप अपने बॉर्डर कटिंग ना करने के चक्कर में सूट को कभी भी आड़ा कटिंग ना करें अपने बॉर्डर को लिका लें और बॉर्डर को लिका लें के बाद में ठीक है आपको अपने बॉर्डर को अलग से लगाना पड़ेगा इस तरीके से हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे और बॉटर को ओपर चपका देंगे तो तेली दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्ट वीडियो में ठैंक्स फूर वाचिंग